अब काटो कैट ओपन हो जाएगा इंटरफेस जानने के बाद अब हम कुछ मज़ीद टूल्स का यूज़ करना सीखेंगे इस लेसन में तो स्टार्ट करते हैं स्टुडेंट्स एक बाद याद रखेगा जब भी हम कोई भी कमांड आटो कैट के अंदर एक्टिफ करेंगे हमारे पास कमांड लाइन के अंदर एक मेसेज आएगा हमें उस मेसिज को किरफली स्टडी करना होगा जब हम उस मेसिज को किरफली देख लेंगे study कर लेंगे, सोच लेंगे, समझ लेंगे, तो AutoCAD को use करना हमारे लिए बहुत बहुत हासान हो जाएगा, easy हो जाएगा, तो मैं अपने lesson का start करता हूँ, एक line से, आज हम देखते हैं, एक line को कैसे लगाया जाएगा, इसको break कैसे किया जाएगा, selection कैसे की जाएगी, और zooming control कैसे use किये जाते है, AutoCAD के अगर, तो students, जैसे ही मैं अपने mouse को, एक line के उपर लेकर जा रहा हूँ, message मेरे पास आ गया, line, लेकिन आप अपने पास नीचे command window को देखें, यहाँ पास still क्या है, command, तो जैसे ही मैं line के उपर एक click कर देता हूँ, मेरे पास message क्या आ रहा है, कहता है, please मेरे line का first point किदर है, आपके पास एक black area है, आप जिस चका पर भी click करेंगे, आपकी line का वो first point होगा, starting point होगा, तो मैं इसे एक click किदर कर देता हूँ, जैसे मैं इसको एक click किया students, आप mouse को आगे लेकर जाए, आपके पास line आगे जा रही है, आप mouse को जिस तरफ लेकर जाए, line आपके पास उस तरफ घूम रही है, लेकिन अगर आप गोर करें students, आपके पास जैसे जैसे में line को move कर रहा हूँ, कुछ values change होती ही नजर आ रही है, एक तरफ आपके पास angle नजर आ रहा है, दूसरी तरफ आपके पास उसकी length दिखाई दे रही है, और तीसरे message में वो आप आप से next point कहा रहा है, तो students, इस option को अगर आप active रखना चाहें, तो ठीक है, वरना अगर आप इनको active करना चाहते हैं, तो देखें, dyn, जैसे आपके क्लिक कर देंगे, तो यह तुम option option आप से खत्म हो जाएंगे, तो मैं students इन तुम option को खत्म कर देना है भी, अब एक और option मे आप कर देता हूँ, तो students, जैसे मेरे पास यह line आगी, आप मैं इसको जिदर जिदर click करने जाओंगा, उधर जिदर यह click हो जाएगी, तो students में द्वारा से यह function repeat कर देता हूँ, आपके पास mouse है, जैसे आप अपने पास line के पर लेकर जाएंगे, simply, देखें, कुछ भी नही button के थूँ, एक click कर दे, जैसे मैं अपने left mouse वाले button को press कर दूँगा, यह line active हो जाएगी, यह मैंने up press किया, जैसे मैंने press किया, मेरा message change हो गया, अगर आप carefully message को देखें, कहता है, please die line का next point कि दे रहे, ठीक है, आपने first point दे दिया, अब यह क्या मांग रहे, next point मांग रहे, त next, तो आप students जिदर भी click करते हो, वो ही आपका next point होता है, और वो ही आपका last point भी होता है, यहनिके first point आपका पहला point होगा, जहां से आपने line का start लिया था, और जिदर आप आखरी click करोगे, वो आपका last point आजाएगा, जिदर आप आखरी click कर दोगे, वो आपका last point आजाएग तो students, हमारा first point, जिदर हमने पहला click किया था, हमारा last point, जिदर हमने last click किया, इस तरह से अगर आगे click करते जाएंगे, मजीद click करते जाएंगे, तो line-up के पास आगे चलती जाएगी, तो students, मैंने इसाब को खतम किया, again ने line active की, फिर मैंने इसको first point, second point, third point, four, five, six, मफ्तलिफ मैंने इसको points दे दी है, अब अगर आप students work करें, message हमारा क्या, कहता है next point बताओ, अगर आप next point बताना चाहरे हो, वो तो आप समझ गयों, अची तरह से click करना, अगर आप next point ने बताना चाहरे हो, कहता है, और, या तो फिर, आपके पस brackets आगया, अब ये मजीद इसके दर दो सब option आगी है, पहली option क् close, तो समझ ले, close का का काम क्या होता है, close basically हमारे first point को हमारे last point के साथ मिलाने के लिए use कह जाता है, हमारा first point होगा जिदर हमने start लिया था, हमारा last point अब ये है, जिदर मैंने अब click कर दिया, अब मेरा last point ये है, जिदर अब मैंने click किया, अब मेरा last point ये है, जिदर अब मैंने दूर आ रहा है तो यह आपका first point होगा और यह आपका last point होगा जैसी students they close को apply करूंगा automatically line मेरी बंद हो जाएगी अब problem यह है जो चीज़े brackets के अंदर होगी उनको apply कैसे किया जाएगा तो चाल ले जो भी word brackets के अंदर होगा वह आपके पास कोई ना कोई command होगी कोई ना कोई option होगी उस command को active करने के लिए उस command का capital letter press किया जाएगा अब वह capital letter फर्स करो close है close के अंदर एक close है दूसरा center है अब दोनों C से बन रहे हैं लेकिन इन word के अंदर जो capital letter होगा वह उस option को भी प्लाई करेगा अब लाज़मी नहीं है close के लिए C हो लाज़मी है center के लिए C हो शायद close के लिए अगर C है तो center के लिए उन्होंने E किया होगा अगर center के लिए C है तो शायद close के लिए उन्होंने L रखा होगा जो भी capital letter होगा वह आप प्रेस करेंगे आगके पास वो command active हो जाएगी तो मेरे पास यह capital letter है C, अब आपने क्या करना है, बगएर की क्लिक की हुए, जस्ट आप C प्रेस कर दें अपने keyboard से, मैंने देखें, यह C प्रेस किया keyboard से, जैसे आपने C प्रेस किया, अब आप इसको enter कर दो, एक बाद याद रखेंगा, यह जो आप C प्रेस किया, आपने, और यह था मेरा first point, दोनों आपस में मिल चुके हैं, यहाँ पर एक बात देखने के लिए, देखें, यहाँ पर आप क्या कह रहे है, message, command, यह नहीं किया, आपने क्या किया, line को close कर दिया, line की command को finish कर दिया, तो students, अगर आप commands को देखते जाओगे, आप easily काम कर लेंगे, आए, next option को देखते है, line की, again मैं line की पर click कर दे तो, अमीद है कि आप next point देना और close करना अच्छी तरह से समझ गये, नहीं तो फिर देखें, मेरा first point, मेरा last point, जैसी मैंने close, enter किया, first, last, आपस में मिल चुके है मैंने line active की, पहला point दे दिया, दूसरा, तीसरा, चौप था, पांच मारा, चटा, साथा, देखें students, मैंने कुछ मफ्तलिफ points दी है, अब कभी-कभी ऐसा होता है, आप कुछ गलती कर जाते हो, अब अगर आप देखो, आप ने जो गलती की है, वो यहां से की है, मैं up, down, up, down shape बना रहा जा रहा था, लेकिन यहां से मैं बिलकल down आ चुका हूँ, अब मुझे again, यह point इस चका पर आना है, इस point पर आना है, यह point मुझे वापस चाहिए, अब अगर आप दूसरा software की तरह control-z press कर देए, students, तो तुमाम objects आपके move हो जाएंगे, लेकिन हमें तो last point चाहिए तो students, चांसे आप सखलती हो जाएंगे, देखें, undo के option आपके बस तरह available है, u, जैसे जैसे आप u enter करते चाहोगे, तो देखो, एक step आप पीछे जा रहे है, u enter, अच्छा, enter, u press करने के बाद आप enter भी press कर सकते हो, और space भी press कर सकते हो, यह दोनों एक काम के लिए use की जाते है इनके, enter our space, तो मैं space press कर रहो अपी, जैसे मैंने space, enter press किया, तो मेरे पास line मेरी, पीछे अपने को चलीगी है, तो students, हम अपनी line को जितना पीछे लेका जाना चाहें, u enter करने से, हमारी line, एक step back होते जाएगी, it is clear students, मजीद कुछ options देखते हैं line के इंदर, again मैं students line लगा ली, एक, दो, तीन, चार, पाश, ये मुझे M shape मैंने बना डाली, अब students, मुझे ये M shape चाहिए, अगर मैंसे C press कर देता हूँ, और अपनी line से पीछे चलाना चाहरो, मैं कहता हूँ, मेरे जो ये line है, मुझे अजाद कर दे, free कर दे, लेकिन देखें, जिदर ज लेकिन ये extra function इसने कर डाला पीच में, ये line मुझे नहीं चाहिए थी, ये वाली line मुझे नहीं चाहिए थी, तो हमें इस तरह की shape चाहिए थी, अब ये shape हम कैसे लेंगे, तो जब मैं इसे, एक, दो, तीन, चार, पाश, पॉइंट दे देता हूँ, यहां से आगे मुझे line नहीं चाहिए, तो students, यहां से आप line को break करना चाहरे हो, simply आप space press कर दो, अपनी keyboard से, या enter लगा दो, तो मैं simply space press कर देता हूँ, जैसी मैंने space लगाया, तो line ने मुझे छोड़ दिया, मैं आजाद हो चुका हूँ, मेरा target मुझे मिल गया, M shape मुझे मिल गी है, तो इस तरह से हमने अपनी line से पीछा छड़ा दिया, अब बजीद कुछ lesson देखते हैं, वापिस मैंने कुछ line यहां पर draw कर दी, एक, अब space लगाए, line खतम, वापिस आपको line लेनी है, वापिस line के पर click करें, फिर एक point, दूसरा point दें, फिर space लगाए, line खतम, अब यहां पर एक चीज़ क करें students, आपको line चाहिए, आप बार-बार line के पर click करते हो, एक point देते हो, फिर दुसरा point देते हो, फिर space लगाते हो, अब इसकी shortcut क्या है, आप simply अगर आप space प्रेस करते होगे, तो आपके पस last option, last command आपकी active हो जाती है, देखें, space, फिर space लगाए, line active होगी, click करें, line खतम हो फिर मैं एक space दिया, ये, ये, फिर, ये, ये, फिर space लगाए, तो ऐसे आप अपनी line draw कर सकते हो, again again, last function आप repeat कर सकते हो, अब students, हम देखेंगे selection के कवानीन के हैं हमारे पास, selection से पहले एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूंगा, बास उकात हम काम कर रहे होते हैं, हमें एक line को बिल्कल सीधा draw करना होता है, अब अगर मैं try करूं students, line को सीधा लगाने की, अब इसे एक point हो, और मैं अगर इसे देखूं, देखूं, शाहिद, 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 लेकि आपके स्केल की मदद से लगा लोगे, अब autocad के अंदर आप कैसे सीधी line लगाओगे, तो इसके लिए आपके पास एक command button है, एक command है, आर्थो, आपके पास ये है, आर्थो, आप इसके पर click कर दो, जैसे आप इसके पर click कर दोगे, तो आपके पास author active हो जाएगा, line आपकी स इसे जाएगा, तो मैंने ये F8 प्रेस किया, जैसी मैंने F8 प्रेस किया, अर्थो, आन, जब अर्थो, आन होगी, आपकी line दिरकल सीधी आ रही है, देखो, click, click, वापस F8 प्रेस कर दो, अब आपकी line अगेन, टेडी मेरी हो रही है, ये देखें, ये नहीं कि F8 से लिए दाला, वापस मुझे line आगे नहीं लेकर जानी है, space लगा दे, आप तक line को खत्व कर दाला, इसी तरह, next जो हमारा lesson है, वो हम selection के कावनीन के बारे में देखेंगे, हम AutoCAD के इंदर selection कैसे करेंगे, तो selection करने के लिए मुफ्तलिफ तरीके कार है, method number one, control A, means select all, इसका मतलब हो पास page के अंदर material है, या इस file के अंदर जितनी भी आपके पास material है, वो सारे का सारा select हो जाए, तो student selection के लिए, आप simply control plus A press करें, select all हो जाएगा, जब कोई चीज़ select हो जाए, आप simply razor के पर click कर दें, वो तुमाम चीज़ें आपके पास raise हो जाएंगी, अभीध है students, आपको इ सीखने के लिए मिला होगा, next lesson में हम लोग दिखेंगे selection और zooming का क्या दरिके कार है, इसके